नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी आपका मित्र स्वागत करता हूं Suryavanshi Academy के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का। दोस्तों, आशा करता हूं कि पिछले सभी वीडियो जिसको मैंने ऑडियो लेक्चर के माध्यम से बनाया था वो सभी आपने सुने होंगे और आपके वो काम में भी आए होंगे। आज का जो टॉपिक लिया है, आज हम जानने वाले हैं राजनीतिक विचारधाराओं के बारे में। राजनीतिक विचारधाराएं ऐसी जिसे आपको पढ़ के बहुत इंटरेस्ट आएगा, या कई बार आप जब पॉलिटी पढ़ते होंगे या किसी अन्य प्रकार की किताब पढ़ते होंगे, इतिहास पढ़ते होंगे, तब आपको कुछ शब्द बहुत परेशान करते होंगे। जैसे कि आपके सामने कभी कोई शब्द आ गया कि श्रमिक संघवाद क्या होता है या अराजकतावाद क्या होता है। इस प्रकार से अगर आपसे कोई पूछता है सामंतवादी व्यवस्था के अंदर ये वाली बातें थी तो सामंतवाद क्या होता है, उदारवाद हो गया, पूंजीवाद हो गया, या फिर एक नया टॉपिक और आता है कि प्रारंभिक समाजवाद क्या था। एक और शब्द आता है फेबियनवाद, तो फेबियनवाद के बारे में हम जानेंगे आज, मार्क्सवाद के बारे में, गिल्ड समाजवाद के बारे में, नाजीवाद के बारे में। नाजीवाद से तानाशाही जुड़ी हुई है तो उसको भी समझ लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि फांसीवाद के अंदर क्या था। तो इस प्रकार से ये प्रमुख राजनीतिक विचारधाराएं, जिसमें हमारा एक माओवाद भी आ जाएगा, माओवाद से निकल के मार्क्सवाद आ जाएगा, तो बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें हैं, तो इन सभी को आज हम जानने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सामंतवाद की।
सामंतवाद के विषय में अगर हम जानकारी प्राप्त करें तो यूरोप में मध्यकाल के दौरान जिस नई सामाजिक आर्थिक व्यवस्था का उदय हुआ वह सामंतवादी व्यवस्था के नाम से जानी जाती है। अगर बात करें सामंतवादी शब्द की तो सामंतवाद शब्द को इंग्लिश में फ्यूडल सिस्टम कहते हैं। फ्यूडल शब्द जो है वो फ्यूड से बना है, जिसका अर्थ होता है ऐसा भूभाग या जो ऐसा क्षेत्र जिसको सेवा करने की कुछ शर्तों के साथ में उसका जो स्वामी होता है, जो भूमि का मालिक होता है, वो किसी सामंत को खेती करने के लिए दे देता है और जो सामंत है उसको कृषक के आधार पर खेती करवा लेता है। कुछ समय के बाद क्या हुआ कि सामंती व्यवस्था के अंदर कुछ परिवर्तन आए और इस व्यवस्था का एक क्रमिक परिवर्तन ये था कि इसमें सबसे ऊपर राजा हुआ करता था और उसके बाद में ड्यूक हो गया, अर्ग हो गया, बैरन, नाइट्स और इसके अंत में कृषक जैसे स्तर हमको इसमें दिखाई देते हैं। जब सामंत व्यवस्था में राजा सबसे ऊपर है, ड्यूक है, अर्ग है, बेरल है, नाइट्स हैं, ये सभी लोग क्या करते हैं, अपने से ऊपर वाले को सैन्य सहायता प्रदान करते हैं। सबसे नीचे वाला स्तर पर कृषक है तो कृषक ऊपर वाले स्तर को सैन्य सहायता तो बिल्कुल प्रदान नहीं करेगा, परंतु जो कृषक के ऊपर वाले वर्ग हैं वो अपने से ऊपर वाले वर्गों को सैन्य सहायता प्रदान करते हैं। तो उनके बदले में क्या होता है, जब वो सैन्य सहायता प्रदान करते हैं तो उसके बदले में उन्हें कुछ औपचारिक अधिकार भी मिल जाते हैं। तो ये जो सिस्टम था ये कृषकों का दमन करता था और सामंत मतलब जो हमारे ज़मीन के मालिक थे वो सामंतों को कृषि देंगे और कृषि वाली जो भूमि है उस पर कृषक काम करेंगे। तो सामंतवाद यहाँ पर कृषकों का शोषण करने वाला एक तंत्र हो गया था। चौदहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी तक सामंतवाद जो है धीरे धीरे कर कर अपने पतन की ओर चला गया और धीरे धीरे ये समाप्त हो गया।